माध्य प्रदेश कॉंग्रेस की प्रदेश प्रभारी रंडीव सुर्जवाला श्वनीवार्गोर प्रदेश कार्याले पहुचे जहां उन्होंने मीडिया से चर्चा करते हुए भाजपत द्वारा निकाली जा रही जन आशिरवाद यातर पर सवाल या निशान खड़े किये उन्होंने बयान देते हुए का कि बार-बार भेनों की बात कहने वाले शिवरास सरकार में महिलाएं सबसे असुरक्षित हैं यहां रोज एक महिला के साथ बलतकार जैसी घटना होती है और इतने सालों से सत्ता में होने के बावजूद भी अब किस बात की जन आशिरवाद निकाल रहे हैं जब प्रदेश में असुरक्षा है बाच्पा सरकार पूरी तरह से फिसेड़ी साबित होई है ब्रश्टाचार यह 50% से अधिक जो ब्रश्टाचारी सरकार है इसका खात्मा करने के लिए आएं आदिवासी गरी बनुसूचि जाती नौजवान महिला वो जिस प्रकार से उठपीड़ी थें उस उठपीड़न को खटम करने आएं भोपाल तो राजदानी मुझे अगर निये कमनलाग जी बता रहे थे और शायद आज के अख़बार में चपा कि पिछले एक साल से हमारी एक मेहन बेटी के साथ हर रोज बलागकार की घटमा भोपाल में होती 18 साल में शिवराज सिंग शिवराज सिंग 18 साल में 58 हजार हमारी बेटियों हमारी बहुँं, हमारी माताओं से बलाबकार हुआ 87 हजार बेटियों का अपरन हुआ ऐसी सरकार को चुनो बरत पानी में डूब कर मर जाना चाहिए आप एक हजार रूपिया में हमारा इमान खरीबना चाहते हैं अरे धोखे बाज है ये धोखे बाज है बाजप्पाई और शिवराज सिंचोहान इसके पास हजार रूपिया नहीं है वो तो कमलाज जी लेकर आएंगे जब वो सक्ता की कमान समा लेंगे हर बेटी को, हर मा को, हर वाउ को केवल पंदरस सो रूपिया नहीं मिलेगा ये महिला को ताकत देने का रास्ता है वो पांसो का गैस सलिंडर हो वो बिजली की बात हो वो महिला सम्मान की बात हो और कितने दिन जूट बोलोगे शिवराज क्योंकि कमलनाद जी के पिटारे में तो अभी बहुत सारी चीज़े चुपी हुई है वो मैं नहीं बताऊंगा और कमलनाद जी से भी आगरे करूंगा आज मत बताईएगा एक धोखे बाज आज सप्ता पे सरपरस है आपने बता दिया तो वो लोगों से फिर धोखा करेगा अभी 20-25 दिन और इंतजार करिए जब चुनाव आयोग की जो हथकड़ी है दूसरी हथकड़ी तो बाद में लगेगी चुनाव के बाद वो इनके बाजुओं में जब जकड़ी जाएगी उसके बाद कमल नाद जी का पिटारा खुलेगा और फिर वध्यक्त देश का भविश्य बदलेंगे आप सबका बहुत बहुत कॉंग्रेस परिवार में स्वागत आपसे मुझे विश्वास है कि आपके आने से जो कॉंग्रेस के साथियों को गती मिलेगी जो ताकत मिलेगी वो बेजोड है और आप स्वागत जैहिं धन्यवाद